Good morning friends, मेरे new vlog में आपका स्वागत है। उम्मीद करती हूँ कि आप अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। और आज मैं matar paneer बनाने जा रही हूँ। और matar paneer के लिए मैंने जो सामान अभी काटा है, प्याज, टमाटर और लहसुन, मैं दिखाती हूँ कि मैंने कितना सामान तैयार किया है। ये मैंने 4 प्याज काटे हैं और ये मैंने टमाटर 2 टमाटर फ्रेंड्स महंगे हैं इसलिए 2 ही टमाटर बचे थे घर में, तो 2 ही डाले, बाकी मैं प्यूरी डालूंगी, ये टमाटो प्यूरी डालूंगी। और 5 लहसुन की कलियां डाली हैं और ये मटर है और ये 250 ग्राम पनीर है और ये खड़े मसाले, तेज पत्ता, जीरा, ये इसको जवैत्री बोलते हैं, और ये जो है मोटी इलायची और ये लौंग, काली मिर्च है। और ये सामान जो है मैं अभी आपको ये मिक्सी में ग्राइंड करके फिर मैं दिखाती हूँ कि मैं कैसे बनाऊँगी। फ्रेंड्स मैंने ये पेस्ट बना लिया है और पेस्ट के बाद मैं जो है अब ऑयल मैंने अभी डाला है। फ्रेंड्स मेरा ऑयल गर्म हो चुका है और मैं इसमें अब धीरे धीरे गरम मसाले डालूंगी। अब इसको थोड़ा सा भूनूंगी गरम मसालों को। फ्रेंड्स मैं इसमें अब पेस्ट डाल रही हूँ और मैं पेस्ट को डालने के बाद धीरे धीरे मैं इसको भूनूंगी। और मैं टोमेटो प्यूरी भी डाल रही हूँ और इसको इतना भूनना है कि इसमें थोड़ा सा घी छोड़ दे, ये ऑयल छोड़ देगा जब मसाला, तो ये तैयार हो जाएगा। अभी 5 मिनट के करीब लगेगा इसको भूनने में और तभी ये अच्छे से बनेगा। और अभी मैं इसको भूनूंगी 5 मिनट तक। फ्रेंड्स ये अब ऑयल छोड़ना शुरू हो गया, मसाला भुन गया अच्छी तरीके से। अब मैं इसमें डालूंगी नमक और गरम मसाले पिसे हुए। अब मैंने पहले इसमें नमक डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग, और मैंने थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च डाली है और ये मैंने गरम मसाला डाला है और ये मैंने हल्दी डाली है। और इसको थोड़ा सा चलाऊंगी, मिक्स करूंगी। अब मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है। ये मेरा मसाला अब अच्छे से तैयार हो गया। अब इसके अंदर मैं 2 मिनट के लिए ये पनीर डालूंगी। पनीर डालने के बाद मैं इसमें चलाऊंगी अच्छे से ताकि अच्छे से मैश हो जाए। और मैं इसमें डालूंगी मटर। फ्रेंड्स मैंने इसमें मटर डाल दिए। अब मैं इसको 2 मिनट के लिए चलाऊंगी और इसमें थोड़ी कसूरी मेथी डालूंगी ताकि इसमें अच्छा सा टेस्ट आए।
Friends, मैंने इसमें कसूरी मेथी डाल दी है और ताकि इसमें अच्छी सी खुशबू आए और खाने में बहुत टेस्टी लगे। और मैं थोड़ा सा वाटर पानी ऐड करूँगी और इसमें 2 या 3 चम्मच के करीब मैं पानी डालूँगी। फ्रेंड्स, मैं इसमें हल्का सा गरम मसाला, एवरेस्ट का गरम मसाला डाल रही हूँ और इसका टेस्ट भी अच्छा है। ये सब्जी बनके पनीर मटर की तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स, ये ड्राई मटर पनीर तैयार हो चुका है। हमारे यहाँ ऐसा ही बनता है और हम लोग ऐसे ही खाते हैं। और मैं चंडीगढ़ रहती थी तो चंडीगढ़ में हमारे घर में ऐसा ही बनता था और बहुत टेस्टी लगता था। फ्रेंड्स, अभी मैं आपको दिखाती हूँ, बाउल में डाल के आपको अच्छा लगेगा। फ्रेंड्स, मेरे ये मटर पनीर बन के तैयार हो गए हैं और प्लीज़ आप देखिए। और मैंने बहुत मतलब जैसे हम लोग घर में खाते हैं सिंपल तरीके से वैसे ही बनाया है और आप भी बनाइए, आप भी ट्राई कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा खाने में। और सबसे पहले आप खाइएगा और उसके बाद अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ढेर सारा प्यार दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, love you.